Jay Hind दोस्तों, आज हम देखने वाले हैं Edu teria की तरफ से जो आपका यहाँ पे बुक निकाला गया है करंट अफेयर का, उसी का आज हम वीडियो देखने वाले हैं। वैसे इस किताब की अगर हम बात करते हैं तो इसमें आपका 750 एमसीक्यू दिया हुआ है और इसका मैंने जो है मास्टर वीडियो बना करके डाल दिया है एक ही वीडियो में, तो आप नहीं देखें तो उसको देख लीजिएगा। आज हम देखिए देखने वाले हैं जो आपका इन्वायरमेंट का टॉपिक होता है उसी को आज हम देखने वाले हैं, क्योंकि यहाँ से जो है आपका प्रश्न 2 से 3 हर एक प्रैक्टिस सेट में देखने को मिलता है, तो क्यों ना इसको हम अच्छे से देख लें, क्योंकि करंट अफेयर का यहाँ से सेलेक्टेड है। अगर आप इतना भी आप याद रखते हैं तो आपका यहाँ से एक भी प्रश्न बाहर नहीं जाएगा। तो उम्मीद है कि आप इसको पूरा देखेंगे, एक एक पॉइंट को आराम से सुनेंगे ताकि कोई प्रश्न आए तो आप आराम से बना पाएँ। ठीक है, तो वीडियो को आप शुरू से अंत तक देखिएगा। पहला पॉइंट है कि पर्यावरण की रक्षा के लिए 20 अक्टूबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने केवड़िया में मिशन लाइव आंदोलन की शुरुआत किया था। याद रखेंगे कि ये किसने किया था, नरेंद्र मोदी ने किया था और केवड़िया में किया था। कब किया था? 20 अक्टूबर 2022 को किया था। आगे है कि आईएसए की तीसरी असेंबली की आभासी बैठक में भारत और फ्रांस को 2 साल के लिए पुनः सह अध्यक्ष जो है चुना गया है। तो आप सभी लोग याद रखेंगे, 2 साल के लिए यहाँ पे पुनः सह अध्यक्ष चुना गया है भारत और फ्रांस को। नामीबिया को लाकर कूनो राष्ट्रीय उद्यान में रखे गए चीतों की निगरानी के लिए पर्यावरण मंत्रालय द्वारा 9 सदस्यीय टास्क फोर्स का गठन किया गया है। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे, 9 सदस्यीय टास्क फोर्स का यहाँ पे गठन किया गया है। Life style for environment mission के तहत अग्नि तत्व अभियान का पहला सम्मेलन जो है लेह में आयोजित किया गया है। कहाँ पे? लेह में किया गया है। छत्रपति शिवाजी महाराज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा मुंबई पूरी तरह हरित ऊर्जा में बदल गया है, जो अपनी 95% ऊर्जा आवश्यकता हाइड्रो एवं पवन ऊर्जा से एवं 5% सौर ऊर्जा से प्राप्त करता है। तो आप इसको भी अच्छे से याद रखेंगे। आगे पॉइंट है, मध्य प्रदेश वन्यजीव बोर्ड द्वारा एक नए टाइगर रिजर्व यानी दुर्गावती टाइगर टाइगर और स्थापना की इसका मंजूरी प्रदान किया गया है। तो ये किसने किया है, ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये एमपी ने किया यानी मध्य प्रदेश ने किया है। दुर्गावती टाइगर रिजर्व की स्थापना की मंजूरी प्रदान किया है। आगे पॉइंट है कि हरियाणा के गुरुग्राम में 10,000 एकड़ में दुनिया का सबसे बड़ा जंगल सफारी पार्क जो है विकसित किया जाएगा। कहाँ पे किया जाएगा? हरियाणा के गुरुग्राम में करीबन 10,000 एकड़ में दुनिया का सबसे बड़ा जंगल, जंगल सफारी पार्क जो है विकसित किया जाएगा। आगे पॉइंट है, पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग, दार्जिलिंग में स्थित Padmaja Naidu Himalayan zoological park को देश का सबसे अच्छा चिड़ियाघर घोषित किया गया है। पार्क का नाम जो है सरोजिनी नायडू की बेटी के नाम पर रखा गया है। तो याद रखेंगे। अब यहाँ से प्रश्न आपका ये भी पूछता है कि सरोजिनी नायडू की बेटी का नाम क्या है, तो पद्मदा यानी पद्मजा नायडू नाम है। यह पार्क गंभीर रूप से संकटग्रस्त हिमालयन भेड़िया तथा लाल पांडा के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, किसके लिए प्रसिद्ध है? तो हिमालयन भेड़िया तथा लाल पांडा के लिए प्रसिद्ध है। गुजरात के एकता नगर में पर्यावरण मंत्रियों का राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित जो है किया गया है, जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी ने किया है। सम्मेलन का जो उद्देश्य है जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण प्रदूषण से निपटने के लिए नीतियां बनाना था। क्या हो जाएगा? पर्यावरण प्रदूषण से निपटने के लिए नीतियां बनाना था। तो आप इस पॉइंट को अच्छे से याद रखेंगे। पुदुचेरी में समुद्री तट की सफाई के लिए स्वच्छ सागर सुरक्षित सागर, स्वच्छ सागर सुरक्षित सागर अभियान शुरू किया गया। कहाँ पे? पुडुचेरी में, जिसमें केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेन भूपेंद्र यादव ने भी इसमें भाग लिया है। दिल्ली के उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना ने यमुना नदी के पास बैम्बू थीम पार्क बांसेरा की नींव रखी है। इस पार्क में असम में लाए गए पच्चीस हजार से अधिक किस्म के बांस के पौधे यहाँ पे होंगे। पच्चीस हजार से अधिक यहाँ पे जो किस्म के बांस के पौधे होंगे, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। तमिलनाडु सरकार ने राज्य के जिलों में जिला जलवायु परिवर्तन मिशन की शुरुआत किया है। इसके तहत जिला कलेक्टरों द्वारा जलवायु परिवर्तन संबंधित योजनाएं जो है तैयार की जाएगी। केरल ने भारत का पहला राज्य स्तरीय बर्ड एटलस जारी किया है। यह एटलस में करीबन तीन सौ इकसठ पक्षियों की प्रजाति जो है शामिल है। तो याद रखेंगे, केरल ने भारत सरकार का राज्य स्तरीय बर्ड एटलस। मध्य प्रदेश के जबलपुर के लम्हेटा में भारत का पहला भूवैज्ञानिक उद्यान का निर्माण किया जाएगा। इस पार्क के निर्माण से भूवैज्ञानिक विरासत के संरक्षण को बढ़ावा मिलेगा। आगे है गुजरात के सुंदरवन मिनी सुंदरवन मिनी चिड़ियाघर ने जानवरों को वित्तीय राहत प्रदान करने के उद्देश्य से एडॉप्ट एन एनिमल पहल की शुरुआत किया है। किसने किया है? गुजरात के सुंदरवन मिनी चिड़ियाघर ने एडॉप्ट एन एनिमल। आगे पॉइंट है कि दक्षिण अमेरिकी देश पेरू ने तटीय क्षेत्रों में तेल रिसाव के कारण करीबन 90 दिनों का पर्यावरणीय आपातकाल को घोषित किया है। पेरू तट के पास स्पेनिश ऊर्जा फर्म रेप्सोल से 6000 बैरल कच्चे तेल का यहाँ पे रिसाव हुआ है। 6000 बैरल कच्चे तेल का यहाँ पे रिसाव देखने को मिला है। हिमाचल प्रदेश के कुफरी में पर्यटन को बढ़ावा देने के उद्देश्य से देश का पहला स्की पार्क स्थापित किया जाएगा। इस पार्क में करीबन five star hotel, five star hotel आगे देखते हैं।
मॉल होंगे और गेमिंग जोन होगा, फूड कोर्ट होगा आदि की सुविधाएं यहाँ पे उपलब्ध होंगी। उत्तराखंड वन विभाग के रिसर्च विंग के द्वारा रानीखेत में देश के पहले वन चिकित्सा केंद्र का उद्घाटन जो है किया गया है। उत्तराखंड के देहरादून में भारत के पहले क्रिप्टोगेमिक गार्डन का उद्घाटन किया गया है। इस गार्डन में लाइकेन, शैवाल, कवक आदि की विभिन्न प्रजाति जो है पाई जाएगी। तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। और बहुत जल्द आप सभी लोग का मास्टर वीडियो आएगा वन लाइनर फॉर्म में, जो है आपका राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय, पर्यावरण का और उसके बाद जो आपका स्पोर्ट्स का होता है, सभी आपका बहुत ही जल्द आने वाला है। हिमाचल आगे है, केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख ने 2025 तक ऑर्गेनिक बनने के लिए सिक्किम के साथ जो है समझौता किया है। सिक्किम 100% जैविक कृषि करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है। हिमाचल प्रदेश के काजा में दुनिया के सबसे ऊंचाई पर स्थित इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशन का निर्माण किया गया है। इसकी स्थापना जो है गो इको गो ईगो कंपनी ने किया है। किसने किया है? गो ईगो कंपनी ने किया है। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने अरुणाचल प्रदेश में पाई गई बंदर की एक प्रजाति का नाम सेला मैकॉक रखा है। क्या नाम रखा है? सेला मैकॉक रखा है। यहाँ के सेला दर्रा के नाम पर यह रखा गया है। यहाँ के सेला दर्रा के नाम पर रखा गया है और यह आपका अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है। दिसंबर 2021 में तमिलनाडु के काजुवेली काजुवेली वेटलैंड को राज्य का सोलहवां पक्षी अभ्यारण्य जो है घोषित किया गया है। सत्रहवां की अगर हम बात करेंगे तो ये आपका हो जाएगा नंज नारायण टैंक। ठीक है, काजुवेली दक्षिण भारत की दूसरी सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। सौभाग्य योजना के तहत घरों में सौर ऊर्जा आधारित विद्युतीकरण के मामले में राजस्थान जो है प्रथम स्थान पर रहा है। दिल्ली कैबिनेट ने भारत के पहले इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट इको पार्क की स्थापना को मंजूरी दे दिया है। यह पार्क जो है ई कचरे का सुरक्षित तरीके से पुनर्चक्रण करेगा, सुरक्षित तरीके से पुनर्चक्रण करेगा। आगे पॉइंट है कि हरियाणा के गुरुग्राम में स्थित अरावली जैव विविधता पार्क को भारत का पहला अन्य प्रभावित क्षेत्र जो है आधारित संरक्षण उपाय घोषित किया गया है। IUCN द्वारा OECM का दर्जा उन क्षेत्रों को दिया जाता है जो जैव विविधता का संरक्षण तो करते हैं लेकिन संरक्षित क्षेत्र नहीं है। तो आप इस पॉइंट को अच्छे से याद रखेंगे। आगे अगला पॉइंट है कि मध्य प्रदेश में भारतीय रेलवे का पहला सौर ऊर्जा संयंत्र जो है लॉन्च किया गया है। इसकी क्षमता करीबन 1.7 मेगावाट होगा, 1.7 मेगावाट होगा। विश्व आर्थिक मंच WEF तथा national institute of urban affairs ने सस्टेनेबल सिटीज इंडिया प्रोग्राम को शुरू किया है। इसके तहत दो साल में भारत के पाँच से सात शहरों को डीकार्बोनाइज्ड किया जाएगा, डीकार्बोनाइज्ड किया जाएगा। तो आप इस पॉइंट को अच्छे से याद रखेंगे।
भारत में पहली बार ओशियंस 2022 सम्मेलन का आयोजन जो है किया गया है। इसका आयोजन चेन्नई में किया गया है। यह वैश्विक समुद्री शोधकर्ताओं का द्विवार्षिक कार्यक्रम है। इसका उद्देश्य समुद्री यानी समुद्री प्रदूषण, जलवायु परिवर्तन, मौसम अनिश्चितता आदि से निपटने पर विचार विमर्श करना है। मन्नार की खाड़ी तथा पाक की खाड़ी में जैव विविधता के संरक्षण हेतु तमिलनाडु ने नागपट्टिनम में मरीन एलिट फोर्स का गठन किया है। इसके तहत संकटग्रस्त प्रजातियों की रक्षा की जाएगी। अच्छे से याद रखेंगे। उड़ीसा ने मैंग्रोव की प्रजातियों के लिए एक जीन बैंक यानी नर्सरी खोलने की घोषणा किया है। इसका उद्देश्य मैंग्रोव वनों का संरक्षण करना है। ठीक है, याद रखेंगे। पांचवी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा का आयोजन केन्या के नैरोबी में किया गया है। इस दौरान जैव विविधता संरक्षण, पारिस्थितिकीय तंत्र, सतत विकास लक्ष्य आदि संबंधित कार्यों के लिए चौदह प्रस्ताव रखे गए हैं। वर्तमान के इससे वर्तमान के इससे तेरह यानी सॉरी माफ कीजिएगा, वर्तमान ने इस, इससे एक सौ तिरानवे जो है सदस्य देश हैं, तो आप इसको भी अच्छे से याद रखेंगे। चलिए आगे देख लेते हैं कि वर्ष 2021 से 26 के लिए बाढ़ प्रबंधन रणनीति पर रिपोर्ट किसने प्रकाशित किया है, तो ये किया है आपका नीति आयोग ने। राष्ट्रीय समुद्री कछुआ कार्य योजना 2021 से 26 किसके द्वारा जारी किया गया है, तो पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के द्वारा ये जारी किया गया है। वर्ष 2020 से 25 के लिए पर्यावरण वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय ने गिद्ध संरक्षण कार्य योजना आरंभ किया है। वर्ष 2021 से 30 को संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा संयुक्त राष्ट्र परितंत्र पुनर्स्थापन दर्शन घोषित किया गया है। महाराष्ट्र सरकार ने स्वयं की वन्यजीव कार्य योजना 2021 से 30 पारित किया है। ऐसे करने वाला यह भारत का पहला राज्य बन गया है, तो याद रखेंगे महाराष्ट्र सरकार ने। महाराष्ट्र सरकार ने नागपुर में भारत के पहले वन्यजीव डीएनए प्रशिक्षण प्रयोगशाला का उद्घाटन किया है। इससे वन्यजीव तस्करी को रोकने में मदद मिलेगी। ठीक है, चलिए आगे है 2021 tree city of the world के रूप में हैदराबाद और मुंबई को चुना गया है। हैदराबाद और मुंबई को चुना गया है क्या 2021 tree city of the world के रूप में। उत्तराखंड के नैनीताल जिले में भारत के सबसे बड़े सुगंधित उद्यान जो कि अरोमेटिक गार्डन का उद्घाटन जो है किया गया है। समुद्री स्तर तक यानी समुद्री जल स्तर बढ़ने के कारण दक्षिण कोरिया में दुनिया का पहला तैरता हुआ शहर का निर्माण किया जा रहा है जो 2025 तक पूरा हो सकता है। 2025 तक। सितंबर 2021 में किन दो देशों के बीच climate action and finance mobilisation डायलॉग लॉन्च किया गया है? तो ये आपका भारत अमेरिका हो जाएगा। भारत की तरफ से पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने हिस्सा लिया है। हवा से CO2 को सोखने वाला दुनिया का सबसे बड़ा प्लांट कहाँ पे शुरू हुआ है, कहाँ पे शुरू किया जाएगा? तो ये कहाँ पे किया गया है? तो ये आपका आइसलैंड में किया गया। कहाँ पे? आइसलैंड पे। राष्ट्रीय स्वच्छ वायु कार्यक्रम की प्रगति को ट्रैक करने के लिए भारत के पर्यावरण मंत्री भूपेंद्र यादव ने किस पोर्टल को लॉन्च किया है? तो प्राण पोर्टल। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, प्राण पोर्टल। भारत का पहला डुगोंग संरक्षण रिजर्व कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो तमिलनाडु के दक्षिणी पूर्वी तट पा, तट पाक खाड़ी में। प्लास्टिक समझौता शुरू करने वाला पहला एशियाई देश बना है आपका भारत। भारतीय उद्योग परिसंघ के सहयोग से भारत बना है। भारत के सबसे ऊंचे हर्बल पार्क ग्यारह हजार फीट की ऊंचाई पर है। इसका उद्घाटन जो है कहाँ पे किया गया है? तो चमोली जिला उत्तराखंड में। कूलिंग एक्शन प्लान को लॉन्च करने वाला पहला देश आपका है अपना भारत। अगस्त 2021 में थाईलैंड ने कोरल मूंगों को नुकसान पहुंचाने वाले सनस्क्रीन पर प्रतिबंध लगाया है। ठीक है, चलिए राष्ट्रीय पर्यावरण संबंधित मानक प्रयोगशाला की आधारशिला प्रधानमंत्री मोदी ने कहाँ पर रखा है? तो यह आपका नई दिल्ली में रखा है। राजस्थान के रेगिस्तान में हरित आवरण बढ़ाने के लिए प्रोजेक्ट बोल्ड को किसने लॉन्च किया है? तो खादी ग्रामोद्योग आयोग एवं बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स मिलकर के ये सब ने किया है। इसके तहत जैसलमेर के तनोट गांव में 27 जुलाई 2021 को बीएसएफ ने केवाईस के साथ मिलकर के 1000 बांस के पौधे लगाए हैं। राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो ये आपका पटना में किया जाएगा। गंगा नदी डॉल्फिन के लिए भारत की प्रथम वेधशाला भागलपुर यानी बिहार में स्थापित करने की घोषणा किया गया है। दिल्ली के कैनॉट पैलेस में भारत का पहला कार्यात्मक स्मॉग टावर को कार्यात्मक स्मॉग टावर को लॉन्च किया गया है लॉन्च किया गया है। जून 2021 में जारी एक अध्ययन के अनुसार विश्व में सबसे ज़्यादा किस्म की तितली तितली का घर कहाँ है? तो यह आपका हो जाएगा कोलंबिया। क्या हो जाएगा? कोलंबिया। भारत के किस राज्य में तीनों प्रजातियों के मगरमच्छ पाए जाते हैं? तो यह आपका उड़ीसा हो जाएगा। क्या हो जाएगा? उड़ीसा। वाल्मीकि टाइगर रिजर्व बिहार दिसंबर 2021 में बिहार सरकार ने कैबिनेट की बैठक का आयोजन किया है। Very important. भारत का पहला परागकण पार्क जो कि पॉलीनेटर पार्क किस राज्य में खोला गया है? तो ये आपका नैनीताल उत्तराखंड में, नैनीताल उत्तराखंड। भारत के किस बांध पर 600 मेगावाट की फ्लोटिंग और ऊर्जा परियोजना का निर्माण किया जा रहा है? तो यह आपका ओंकारेश्वर बांध हो जाएगा। यह आपका मध्य प्रदेश में है ओंकारेश्वर बांध।
आगे है, किस नगर निगम ने बढ़ते प्रदूषण को देखते हुए थैला बैंक की शुरुआत किया है? तो ये आपका हो जाएगा लखनऊ नगर निगम। लक्षद्वीप में अटल पर्यावरण अटल पर्यावरण भवन का उद्घाटन जो है उद्घाटन जो है किया गया है। भारत का पहला वेटलैंड संरक्षण और प्रबंधन केंद्र किस शहर में स्थापित किया गया है? तो चेन्नई, तमिलनाडु। समुद्री शैवाल पार्क तमिलनाडु में स्थापित करने का निर्णय लिया गया है। कहाँ पे? तमिलनाडु में। अंबोली जैव विविधता विरासत स्थल किस राज्य में स्थापित करने की घोषणा किया गया है? तो यह किया गया है आपका महाराष्ट्र में। किस देश में पर्यावरण क्षति करने वाले व्यक्ति को दंडित करने के लिए इकोसाइड बिल लाया गया है? तो यह आपका हो जाएगा फ्रांस में। उत्तराखंड के उत्तरकाशी में भारत का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र स्थापित किया गया है, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। उत्तराखंड के मुनस्यारी में भारत का प्रथम लाइकेन पार्क जो है स्थापित किया गया है। पन्ना टाइगर रिजर्व को बायोस्फीयर रिजर्व के विश्व नेटवर्क में शामिल किया गया है। वर्तमान में भारत में 18 बायोस्फीयर रिजर्व हैं, जिनमें से सिर्फ 12 को सॉरी 18 बायो बायोस्फीयर है, जिसमें से सिर्फ 12 को बायोस्फीयर रिजर्व के विश्व नेटवर्क में शामिल किया गया है। तो बस आप सब लोग का इतना ही इन्वायरमेंट का था, तो आप इसको अच्छे से याद रखेंगे क्योंकि यहाँ से आपका प्रश्न आता है तो आप आराम से यहाँ से बना पाएंगे। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और कौन सा आगे का टॉपिक आपको चाहिए तो आप कमेंट करके बताएंगे, उसी के टॉपिक में आपको मैं वीडियो प्रोवाइड करा दूंगा। एक बार आप वीडियो देख लेंगे, एक बार आप अपने बुक से देख लेंगे तो आपको चीज़ें जो है याद हो जाए, क्योंकि देखिए वीडियो देखने से सुनने से आपको अधिक समय तक याद रहता है। मिलते हैं एक नई वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद।